Hello friends, मैं आप सब लोगों का अपने एजुकेशनल चैनल पे हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। अगर आप भी हैं क्लास नाइन के अभ्यर्थी तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है। जैसा कि आप सबको पता है कि आपके विद्यालय में जो है नवंबर महीने का त्रैमासिक परीक्षा चालू चालू है, जिसमें आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे मैथमेटिक्स के ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर के विषय में, उसके सभी प्रश्न और उसके उत्तर के विषय में हम लोग चर्चा करेंगे। मैं एक एक करके सारे प्रश्न आप लोगों को दिखाने वाला हूँ और आप लोग जो है वो इसको नोट डाउन करेंगे और एग्जाम में जा करके कल अच्छा प्रदर्शन करेंगे। पहला क्वेश्चन है जीरो दशमलव चार सात पर रेकरिंग का भिन्न रूप है, fraction form of zero point four seven recurring is. तो यहाँ पर देखिए इसका आपका सही आंसर हो जाएगा सैंतालीस बटा के सौ, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है इसका आपका सही जवाब है। यदि भाज्य बराबर आठ रूट पंद्रह तथा भाजक बराबर दो रूट तीन तो भागफल जो है वो आपका क्या हो जाएगा? तो इसका आपका आंसर हो जाएगा चार रूट पाँच। अगला क्वेश्चन है, इसके आपके हरों का परिमेयकरण करना है, तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी रूट पाँच प्लस रूट चार। सारे क्वेश्चन को आप लोग बना करके देख सकते हैं, मैं बस यहाँ आप लोगों को आंसर ही सिर्फ बताने वाला हूँ और कुछ विशेष बात या इसको एक्सप्लेन मैं करने वाला नहीं हूँ, क्योंकि ये सारी चीज़ें ऑलरेडी आप लोग जानते होंगे। यदि भाज्य बरा <clears throat> फिर देखिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, चौथे नंबर प्रश्न की ओर। बत्तीस पर पावर दो बाई पाँच का मान है, the value of thirty two to the power two by five is, तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी चार। चार एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस सात का गुणनखंड है, तो आप इसको गुणनखंड के बना लेंगे तो आपका इसका जो है इसका सी नंबर जो है आंसर हो जाएगा x minus one into four x plus seven जो है इसका आपका राइट आंसर है। बहुपद एक्स प्लस टू का शून्यक है, तो आप कह सकते हैं इसका शून्यक जो होने वाला है आपका ऑप्शन नंबर यानी माइनस टू जो है इसका शून्यक होने वाला है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर सात की अगर हम लोग बात करते हैं, एक्सपेंडेड फॉर्म की बात करें तो आपको ए प्लस बी के होल स्क्वायर के फॉर्मूला फॉर्मूला पे इसको एक्सपेंड कर देना है, तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा है, भुज और कोटि दोनों किस चतुर्थांश में ऋणात्मक होते हैं? तो आप आप सबको पता है कि भुज और कोटि के मान तृतीय चतुर्थांश में जो होता है वो आपका ऋणात्मक होता है या माइनस होता है, तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका आपका सही जवाब हो जाएगा। मूल बिंदु के नियामक होते हैं तो शून्य कॉमा शून्य या जीरो कॉमा जीरो जो है इसका मूल बिंदु का नियामक होता है। बिंदु पाँच कॉमा जीरो अवस्थित है तो ये एक्स अक्ष पर जो है आपका अवस्थित है, क्योंकि एक्स अक्ष पर वाई का जो नियामक होता है वो जीरो होता है, तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका आपका सही जवाब है। ग्यारह की बात करें तो ग्यारह का आपका बी हो जाएगा। बारहवें नंबर प्रश्न की ओर अगर हम लोग बढ़ते हैं तो बारहवां नंबर प्रश्न कुछ इस प्रकार है, रैखिक समीकरण y बराबर थ्री एक्स प्लस फाइव का हल है, तो इसका जो है बारह का सी आपका सही जवाब हो जाएगा। तेरह की बात करें तो तेरह का आपका भी जो है राइट आंसर सी ही रहने वाला है। चौदह की बात करें तो यदि कोई यदि कोई कोण अपने रैखिक युग्म का चार बटा के पाँचवा भाग हो तो उसका मान है, तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ डिग्री, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है इसका आपका सही जवाब है। त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल कितना होता है? तो एक सौ अस्सी डिग्री होता है, सबको पता है। समबाहु त्रिभुज की किसी भुजा को बढ़ाने पर बने बहिष्कोण का मान कितना होता है? तो सोलहवें नंबर प्रश्न की बात करते हैं तो सोलहवें नंबर प्रश्न का आपका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी यानी एक सौ बीस डिग्री। <clears throat> सत्रहवें नंबर प्रश्न की बात करते हैं तो किसी चतुर्भुज के चारों कोनों का योगफल जो है वो क्या होता है? तो वो देखिए यहाँ पर इसका आपका सही जवाब होने वाला है क्वेश्चन नंबर सत्रह का सी।
अठारहवें नंबर प्रश्न की बात करें तो अठारहवें नंबर प्रश्न का कुछ आंसर इस प्रकार से होगा, इसका आपका सही जवाब होगा समचतुर्भुज, यानी ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही जवाब है। उन्नीसवें नंबर प्रश्न की बात करते हैं तो इसका आपको जो है वो परिसर आपको ज्ञात करना है, तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा उनहत्तर। परिसर ज्ञात करने की विधि आप सबको पता होगी, जो सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या को घटा करके जो मान आता है वही आपका परिसर होता है। दो त्रिभुज के सर्वांगसम होने का कौन सा विकल्प है, तो आर एच एस जो है इसका आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इक्कीस की बात करें तो इसका आपका जवाब होने वाला है बी नंबर यानी पचहत्तर डिग्री। बाईस की बात करें तो इसका आपका सही जवाब होगा बी नंबर यानी साठ डिग्री। तेईस की बात करें तो इसका भी आपका जो है वो राइट आंसर होने वाला है बी नंबर यानी छत्तीस डिग्री। चौबीस की बात करें तो यदि दो रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं तो शीर्ष शीर्षभिमुख कोणों का संबंध होता है आधा, तो ऑप्शन नंबर चौबीस का जो है right answer option number B होने वाला है। बात करते हैं पच्चीसवें नंबर प्रश्न का। यदि कोई तिर्यक छेदी रेखा दो समांतर रेखाओं को प्रतिच्छेद करती है तो संगत कोणों के समद्विभाजकों के बीच संबंध होता है, तो इसका आपका सही जवाब होने वाला है पच्चीस का सी। छब्बीस की बात करते हैं तो छब्बीस का आपका सही जवाब देखते हैं। छब्बीस का जो है आपका सही जवाब होने वाला ऑप्शन नंबर ए यानी सात। सत्ताईस की बात करें तो इसका आपका सही जवाब है option number A x square plus one by x square plus two. अट्ठाईस की बात करें तो एक्स माइनस वाई का whole square plus four x y यानी अट्ठाईसवें नंबर प्रश्न का भी आपका एक नंबर जो है वो आंसर होने वाला है। उनतीसवें नंबर प्रश्न की बात करें तो यदि किसी बेलन की ऊंचाई और त्रिज्या क्रमशः एच तथा आर हो तो उसका संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल जो है two pi r r plus h जो है वो देखने को मिलता था, मिलता है। तो ये था ओवरऑल आपके सामने जो है वो हिंदी के गणित के सभी प्रश्नों का उत्तर। अगर आप, अगर आप लोगों को इसके सब्जेक्टिव प्रश्नों के उत्तर चाहिए तो आप हमारे कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं, जिस, जिसमें जो है आपको आसानी से जिसके बाद आपको जो है इसके उत्तर बता दिए जाएंगे। और मैंने इसको एक्सप्लेन नहीं किया क्योंकि ये सारी चीज़ें जो है एक्सप्लेन करने बैठे तो बहुत समय लगेगा। बस आप लोग इसको, अगर आप लोगों ने तैयारी की हो तो ये सारी चीज़ें आप लोग आसानी से बना सकते हैं। अगर फिर भी आप लोगों को दिक्कत है तो आप कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं, फिर से आप लोगों को जो है वो वीडियो प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं अगले वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद। God bless you all.